Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर बुनाई लेके आई हूँ। देखिए बनाने में बहुत ज़्यादा easy है और देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड से इस तरीके की दिखती है। इसे आप रिवर्सिबल बुनाई भी कह सकते हैं। देखिए दोनों साइड आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके की है। ये देखिए ये फ्रंट है और ये बैक साइड है। फ्रेंड्स, इस बुनाई को डालने के लिए आपको सिक्स के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। ये देखिए इस तरीके का ये पैटर्न है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको आपका बॉर्डर रेडी करना है और उसके बाद आपको ये बुनाई स्टार्ट करनी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने देखिए इसमें अलग फंदे लिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने सिक्स के मल्टीपल पे फंदे लिए हैं और थ्री फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं। तो मेरे इसमें ट्वेंटी वन फंदे हैं। सिक्स के मल्टीपल पे एटीन और थ्री फंदे एक्स्ट्रा हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको देखिए मैं इसको अलग में आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो बेस रोज़ हैं वो स्टार्टिंग में ही, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये जो बेस रो है ये स्टार्टिंग में ही बनेंगी, फिर बाकी ऊपर नहीं बनेंगी। तो मैं स्टार्टिंग से कैसे बुनाई शुरू करनी है ये आपको बता रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी फर्स्ट रो होगी आप बॉर्डर रेडी करने के बाद। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, पहला आप एज स्टिच ले लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बुन लिया है। उसके बाद धागा आगे करेंगे। उसके बाद स्टार्टिंग में आपको एक, दो, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा बैक, एक फंदा सीधा, धागा आगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में ही आपको तीन फंदे उल्टे बुनने हैं, बाकी आपके पांच फंदे आएंगे बीच में, ठीक है। फिर एक सीधा, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच उल्टे, धागा बैक, फिर एक सीधा, ये देखिए, फिर लास्ट में आपके एक, दो, तीन फंदे उल्टे और ये देखिए एज स्टिच है, इसको फ्रंट साइड से सीधा बुन लेंगे इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी basic row, first row complete होगी, बेसिक रो। अब ये आपकी बैक साइड है। देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड में आपको क्या करना है, पहला आपका एज स्टिच है, बुनिए या आप उतार लीजिए। देखिए मैंने इसको उल्टा बुन लिया बैक साइड से, फिर धागा बैक करेंगे, ये देखिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, जो आपने यहाँ पे तीन उल्टे बुने थे वो बैक साइड में आप यहाँ स्टार्टिंग में एक, दो, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, तीन सीधे, फिर धागा आगे करेंगे, जो आपने एक सीधा बुना था वो बैक साइड में उल्टा बुनेंगे, ये देखिए। फिर धागा बैक, फिर आपने जो पांच आगे उल्टे बुने थे वो बैक साइड में आपके पांच सीधे आएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। देखिए फ्रेंड्स, आपकी ये पूरी रो इसी तरीके से कंप्लीट होगी, पांच सीधे एक उल्टा, पांच सीधे एक उल्टा, और लास्ट में आपके तीन सीधे रहेंगे। देखिए ये एक उल्टा हो गया, फिर एक, दो, तीन चार पाँच सीधे, धागा आगे, एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर देखिए लास्ट में एक दो तीन सीधे, फिर धागा आगे, फिर देखिए एज स्टिच है उसको उल्टा बुन लीजिए। देखिए फ्रेंड्स फिर हमारी ये फ्रंट रो आ गई है। देखिए फ्रेंड्स ये बेसिक रो की आपकी थर्ड रो आ गई है। देखिए ये सेम जैसे अपने फर्स्ट रो बुनी वैसे ही आपको रिपीट करनी है। ये देखिए पहले एज स्टिच है, फिर धागा आगे करेंगे, तीन उल्टे, जैसे जैसे आपको दिख रहे हैं आपको वैसे ही बुनते जाने हैं ये फंदे। देखिए तीन उल्टे, धागा बैक, एक सीधा, धागा आगे, फिर पांच उल्टे, एक दो तीन चार पांच उल्टे, धागा बैक, फिर देखिए ये एक सीधा, फिर पांच उल्टे, एक दो तीन चार पांच उल्टे, धागा बैक, फिर ये एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर लास्ट में देखिए आपके तीन उल्टे, एक दो तीन उल्टे, फिर धागा बैक, फिर ये आपका एज स्टिच है। देखिए मैंने सीधा बुन लिया। देखिए फ्रेंड्स ये थर्ड रो हो गई है। अब ये देखिए बैक रो है और ये फोर्थ रो है। तो देखिए बैक रो भी आपको सेम वैसे ही बुननी है जैसे आपने सेकंड रो बुनी थी। देखिए एक उल्टा, एक दो तीन सीधे, फिर एक उल्टा, फिर देखिए एक दो तीन चार पाँच सीधे, धागा आगे, फिर एक उल्टा, धागा बैक, फिर पांच सीधे, एक दो तीन चार पाँच सीधे, धागा आगे, फिर एक उल्टा, फिर धागा बैक। देखिए फ्रेंड्स लास्ट में आपके तीन सीधे आएंगे, एक दो तीन सीधे, धागा आगे, ये एज स्टिच है, बैक साइड से मैंने उल्टा बुन लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, <clears throat> देखिए फ्रेंड्स ये हमारी देखिए इस तरीके का हमारा ये रेडी हो गया। आप देखिए अब हमारी यहाँ पे बुनाई स्टार्ट होगी, ठीक है। देखिए ये रो आपको जैसे मैंने यहाँ पे आपको चार रोज़ बन के बना के बना के दिखाई है, ये आपकी स्टार्टिंग में ही आएंगी। अब जब हमारी बुनाई आ जाएगी तो उसके बाद हमको सिर्फ ये दो रोज़ ही रिपीट करनी है, चार रोज़ नहीं बुननी है। ये स्टार्टिंग में ही होगा, ये बेस रोज़ है, स्टार्टिंग में होंगी, ठीक है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, ये देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ये एज स्टिच है सीधा बुन लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद धागा आगे करेंगे। देखिए ये आपके जो एक दो तीन उल्टे हैं इसमें से आपको फर्स्ट वाला उल्टा ऐसे बुनना है, एक उल्टा बुनना है, फिर आपको धागा बैक करना है, ठीक है। बैक करेंगे उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ से गिनना है। देखिए आपको जो ये एक दो तीन और चार, ये जो आपको होल दिख रहे हैं इसमें, ये चौथे नंबर के होल पे आपको डालना है। पहले आपको सिर्फ एक उल्टा बुनना है, ये दो उल्टे आपको छोड़ने हैं। पहले आपको यहाँ से देखिए एक दो तीन और ये चार, देखिए चौथे नंबर से आपको ऐसे डालना है और यहाँ से आपको एक फंदा ऐसे निकालना है। ये देखिए ये निकाला, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे और जो फंदे जैसा दिख रहे हैं वो वैसे बुनने हैं आपको। देखिए ये दो उल्टे आपको ऐसे बुनना है, एक और ये दो उल्टे बुनेंगे, फिर धागा बैक करेंगे। ये जो बीच वाला आपका सीधा है ये हमेशा ही आपका सीधा आएगा, इसको आप सीधा बुनेंगे ऐसे। फिर धागा आगे करेंगे, फिर आपको एक और दो उल्टे बुनने हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपने स्टार्टिंग में एक एज स्टिच लिया, फिर एक उल्टा बुना, फिर आपने सेकंड वाले एक उल्टा बुनने के बाद आपने एक ही नीचे से फंदा लिया, फिर दो उल्टे, फिर एक सीधा, फिर दो उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, बीच में आपके पांच फंदे हो गए। अब आपको फिर से धागा बैक करके इसी इसी जगह से जहाँ से आपने एक फंदा निकाला, इसी लूप में आपको एक बार एक और फंदा यहाँ से ऐसे निकालना है। ये देखिए, ऐसे आपको एक फंदा निकालना है। ये देखिए इस तरीके से ये हो गया। फिर उसके बाद धागा आगे करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर आपको बीच में एक उल्टा बुनना है इस तरीके से। देखिए ये उल्टा बुना, अब फिर धागा बैक करेंगे आप। देखिए फिर ये पांच फंदे हैं। देखिए फ्रेंड्स, इन पांच फंदों में ही हमारी बुनाई आ रही है। ये एक उल्टा बुनने के बाद जो ये पांच फंदे हैं, एक बीच में सीधा है, दो इधर हैं, दो इधर हैं। तो जैसे एक उल्टा बुनेंगे, ये ये सीधे के इधर जो दो हैं उससे पहले आपको चौथे नंबर पे एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है, चौथे नंबर से आपको एक फंदा इस तरीके से निकालना है। ये देखिए ऐसे फंदा निकालेंगे, ठीक है। फिर धागा आगे करेंगे, फिर जो जैसे दिख रहे हैं आपको, देखिए ये दो फंदे आपको उल्टे दिख रहे हैं, इनको आप एक दो उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक, ये सीधा है तो इसको आप सीधा बुनेंगे इस तरीके से, फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो और बुनेंगे उल्टे, एक दो। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ये आपने नीचे से निकाला फंदा, उसके बाद दो उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे, फिर धागा बैक करके इसी जगह से आपको फिर फंदा निकालना है। ये देखिए ऐसे निकालेंगे, ये देखिए इस तरीके से ये हो गया। फिर धागा आगे करेंगे, देखिए बीच में आपको एक ही उल्टे का गैप रहेगा। ये देखिए एक उल्टा बुना, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर ये सीधा है, दो इधर हैं, दो इधर हैं, तो इससे पहले आपको एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है, चौथे नंबर से आपको एक फंदा निकालना है ऐसे। ये देखिए ये करेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर एक और ये दो उल्टे बुनेंगे, फिर धागा बैक, फिर देखिए एक सीधा बुनेंगे ये, फिर धागा आगे, फिर दो उल्टे बुनेंगे, एक दो उल्टे। देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा आपने नीचे से निकाला था, उसके बाद दो उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे। अब आप धागा बैक करके इसी जगह से एक और फंदा निकालेंगे। देखिए ऐसे ऐसे आपको निकालना है। ये देखिए इस तरीके से फंदा निकाल लिया। अब धागा आगे करेंगे। देखिए फर्स्ट में भी आपका एक उल्टा था, उसके बाद आपकी बुनाई थी, अब लास्ट में भी आपका एक उल्टा हो गया ये। फिर धागा बैक करेंगे, ये एज स्टिच है, इसको सीधा बुन लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके की हमारी ये बुनाई होगी। अब इसकी बैक रो आएगी। देखिए फ्रेंड्स, बैक रो में आपको क्या करना है, देखिए फर्स्ट एज स्टिच है, इसे आप उल्टा बुन लीजिए ये, फिर धागा बैक करेंगे, जो आपने आगे उल्टा बुना था इसे आप सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, उसके बाद जो आपने ये देखिए ये लूप जो नीचे से निकाला था आपने, ये जो नीचे से निकाला था इसको, और जो ये फर्स्ट वाला फंदा है, इन दोनों को आपको देखिए एक सीधा बुना, इन दोनों को आपको एक करना है इस तरीके से, ये दो को आपको ऐसे एक करना है, ये हो गया। उसके बाद जो बीच में आपका आगे उल्टा था ये एक सीधा बुनेंगे, और जो बीच वाला जो सीधा फंदा है आपका इसको धागा आगे करके एक उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक करके जो उल्टा था इसे आप सीधा बुनेंगे ऐसे। अब देखिए जैसे दो फंदों का आपने एक यहाँ किया था इसे भी ऐसे करना है, लेकिन देखिए इसको आपको इस तरीके से पहले स्लिप करना है दोनों फंदों को इस तरीके से, इसको भी स्लिप करेंगे, इसको भी स्लिप करेंगे, उसके बाद आपको ऐसे इसको ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से दो का एक करना है। देखिए फ्रेंड्स इससे क्या होगा कि ये जो आगे ये बुनाई है ये बिल्कुल सीधी आएगी आपकी, ये देखिए। फिर आपका ये बीच वाला फंदा था जो जो उल्टा बुना था ये तो आप सीधा बुनेंगे बैक साइड से, फिर वही करना है आपको। देखिए ये जो दो फंदा, ये जो लूप निकाला था ये और इसके साथ जो आगे वाला फंदा, इन दोनों को आपको इस तरीके से दो का एक करना है, इसको दो का एक करना है, फिर ये बीच वाला सीधा, फिर ये जो सीधा था आगे से उसे एक उल्टा बुनेंगे, फिर धागा बैक करेंगे, फिर एक सीधा बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स फिर ये दो फंदे आगे, इनको आपको ऐसे सीधा करना है। देखिए ये और ये सीधा करेंगे और उसके बाद इसको ऐसे इन दोनों को साथ लेके ऐसे आपको दो का एक करना है, ठीक है। फिर ये सीधा हो गया, फिर इन दो को आपको ऐसे करके दो का एक करना है। देखिए ये दो, इनका एक करेंगे, फिर एक सीधा आएगा, फिर धागा आगे, फिर एक उल्टा आएगा, फिर धागा बैक, फिर एक सीधा आएगा। फिर देखिए इन दो का एक करना है तो पहले आपको इन दोनों को ऐसे स्लिप करना है, उसके बाद आपको इस तरीके से इन दो का एक करना है। ये देखिए ऐसे। फिर लास्ट में ये आपका एक सीधा हो गया और ये एज स्टिच है तो इसे बैक साइड से उल्टा बुन लेंगे। ये देखिए इस तरीके का हो गया। देखिए फ्रेंड्स ये बुनाई आपकी इस तरीके की आ गई है। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके की बुनाई आ गई। अब आपको क्या करना है, अब आपको देखिए मैं आपको एक रो और दो रोज़ और रिपीट करके बता देती हूँ। देखिए ये एक एज स्टिच धागा आगे, आपको जो आपने बेस बेसिक रो बुनी थी ये आपको दो रोज़ बुननी है। आप सिर्फ देखिए आपने स्टार्टिंग में तीन उल्टे, एक सीधा, फिर पांच उल्टे, एक दो तीन चार पाँच उल्टे, एक सीधा। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपकी ये रोज आएगी। देखिए एक दो तीन चार पाँच उल्टे, धागा बैक, एक सीधा, फिर लास्ट में आपके तीन उल्टे आएंगे, एक दो तीन उल्टे, फिर धागा बैक। ये एज स्टिच है तो फ्रंट साइड से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब बैक साइड में भी आपको सेम वही करना है जिससे आपने बेसिक रो में रो टू या रो फोर बुनी थी। देखिए ऐसे एक ये एज स्टिच है, फिर देखिए जो आगे उल्टे थे ये तीन बैक साइड में सीधे हो जाएंगे। ये देखिए फिर धागा आगे जो एक आगे सीधा था वो उल्टा। देखिए अब आपकी यही ऐसे ही रो चलेगी। देखिए स्टार्टिंग में तीन है, बाकी बीच में आपके पांच सीधे फिर एक उल्टा, इस तरीके से आपकी ये रो जाएगी। देखिए पांच उल्टे, सॉरी पांच सीधे एक उल्टा, फिर एक दो तीन चार पांच सीधे, धागा आगे एक उल्टा, फिर धागा बैक। देखिए फ्रेंड्स लास्ट में आपके तीन सीधे हैं, एक दो तीन सीधे, फिर धागा आगे करेंगे। ये एज स्टिच है तो मैं इसको बैक साइड से उल्टा बुनूँगी। देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी अभी जैसे स्टार्टिंग में हमने फोर रोज़ बुनी थी, अभी आपको सिर्फ दो रोज़ ही बुननी है ये, ठीक है। अब आपकी फिर से यही बुनाई स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए सबसे पहले एज स्टिच, ठीक है, फिर धागा आगे करेंगे, फिर देखिए ये साइड में आपको एक ही उल्टा बुनना है ऐसे, फिर धागा बैक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये जो बीच वाला फंदा है इसके ये इन पांच फंदों पे आपको ये बुनाई निकालनी है, ठीक है। जैसे पहले एक उल्टा बुनेंगे सीधे, फिर यहाँ से आपको ये गिनना है, एक दो तीन और ये चार। देखिए चौथे नंबर पे आपको ऐसे डालना है, ऐसे निकालेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनेंगे। देखिए एक, ये दो उल्टे दिख रहे हैं आपको, फिर धागा बैक करेंगे, फिर एक बीच का सीधा है, फिर धागा आगे करेंगे, फिर दो उल्टे बुनेंगे, एक और ये दो उल्टे, फिर धागा बैक। फिर देखिए फ्रेंड्स, इसी जगह से आपको फिर से निकालना है, धागा आपको बैक करना है, आगे करके नहीं निकालेंगे आप इसको, क्योंकि ये सीधा फंदा है तो धागा बैक करेंगे। और ये देखिए ऐसे, देखिए सेम वही है जो आपने अभी यहाँ नीचे बुनाई निकाली थी, बस मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए दो रोज़ बना के दिखाई हैं। ये देखिए ऐसे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर देखिए बीच में एक उल्टा आएगा, फिर धागा बैक। देखिए ये बीच का सीधा है, इन पांच फंदों में आपकी बुनाई आएगी। तो आप जैसे ये एक उल्टा बुनेंगे तो फिर यहाँ से गिनेंगे एक दो। देखिए फ्रेंड्स, गिनने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसके बाद ऑटोमेटिकली आपको जहाँ पे सबसे नीचे वाला लूप दिख रहा है आपको ये होल, वहाँ पे आपको डालना है ऐसे। फिर धागा आगे, फिर देखिए एक दो उल्टे, धागा बैक, एक सीधा, धागा आगे, फिर दो उल्टे। देखिए ये पांच फंदे पूरे बुनने के बाद फिर आपको ये फिर निकालना है आपको ऐसे, ये धागा ऐसे, फिर ये देखिए, फिर यहाँ से ये फंदा निकालना है, फिर देखिए धागा आगे, फिर ये देखिए एक उल्टा, फिर धागा बैक करेंगे, फिर देखिए ये पांच फंदे हैं, इन पे निकालनी, तो एक उल्टे बुनने के बाद सीधे आपको ये चौथे नंबर के यहाँ से एक, एक फंदा निकालना है ऐसे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से, फिर धागा आगे करेंगे, फिर ये जैसे फंदे जो दिख रहे हैं आपको पांच फंदे बीच के वैसे बुनने हैं, दो उल्टे एक सीधा, फिर ये दो उल्टे, ठीक है। ये पांच फंदे हो गए। अब आपको फिर से इसी जगह से निकालना है ऐसे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ये फंदा इसको आपको पीछे डालना है, उसके बाद ही निकालना है। ये देखिए ऐसे, ये हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद लास्ट में आपका ये एक उल्टा है, ये फ्रंट साइड है तो एज स्टिच हम यहाँ पे सीधा बुन लेंगे ऐसे। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स इस तरीके की ये बुनाई होगी आपकी। फिर देखिए बैक रो में आपको वही करना है जैसे आपने नीचे किया था। देखिए एक एज स्टिच है, फिर एक सीधा बुनेंगे आप। देखिए फ्रेंड्स इन फिर धागा बैक करके ये देखिए ये जो दो फंदे हैं फर्स्ट वालों को तो आपको ऐसे घटाना है, दो का एक करना है। देखिए बीच में जैसे जैसे आपको फंदे दिख रहे हैं, एक सीधा एक उल्टा, फिर एक सीधा। देखिए इधर वालों को आपको ऐसे सीधे करना है, देखिए ऐसे आपको स्लीप करना है, उसके बाद ऐसे डाल के ये दूसरी सिलाई को आपको इस तरीके से डाल के देखिए ऐसे डालेंगे और फिर दो का एक करना है ऐसे। देखिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा easy है। देखिए ऐसे एक सीधा बुनेंगे, ये दो फ्रंट वाले दो को आपको ऐसे करना है, सिंपल दो का एक करना है, फिर एक सीधा धागा आगे एक उल्टा, फिर धागा बैक, ये एक सीधा। फिर देखिए इन दोनों को आपको ऐसे स्लीप करना है, ऐसे। फिर उसके बाद इस साइड से देखिए ऐसे सिलाई डाल के आपको सीधा बुनना है, ठीक है। फिर ये एक सीधा हो गया। फिर इन दो को आपको इस साइड को ऐसे ही दो का एक करना है। फिर एक सीधा धागा आगे, एक उल्टा, फिर धागा बैक, फिर एक सीधा। ये देखिए इन दोनों को ऐसे सिंपल आपको ये देखिए एक दो, ये स्लिप किया, उधर इधर से डाला सिलाई, ये देखिए ऐसे। उसके बाद लास्ट में ये सीधा हो गया आपका। देखिए फ्रेंड्स ये आपकी बैक साइड है तो एज स्टिच आपका उल्टा हो जाएगा, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये हमारी बुनाई रेडी हो गई है। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके की है, सेम लग रही है दोनों बुनाई। देखिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है। ये देखिए बैक साइड से भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर पैटर्न आ रखा है। अगर आप इसे किसी कैप वगैरह में भी डालेंगे तो कैप भी आप दोनों साइड से पहन सकते हैं। अगर आप सिलाई ढंग से करेंगे तो स्वेटर भी आप दोनों साइड से रिवर्सिबल स्वेटर बन जाएगा आपका ये। ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर पैटर्न बन के रेडी हुआ है। देखिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये बुनाई पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक share एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you.